हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर अभी सब सो रहे हैं और फिर पिंकी जग जाती है। अरे सुबह हो गई है क्या? अरे हाँ, लगता तो है सुबह हो गई है, धूप सर पर है। पता नहीं क्यों आजकल जल्दी आँख ही नहीं खुलती। चलो उठ जाती हूँ। अभी चलो सिद्धार्थ जी को सोने देती हूँ, वैसे भी अभी टाइम है उन्हें ऑफिस जाने में। चलो तब तक मैं अपना काम कर लेती हूँ, नाश्ता वाश्ता बना लेती हूँ। ये बोलकर पिंकी बिस्तर को रखने के लिए जाने लगती है। चलो जल्दी से रख देती हूँ बिस्तर को यहाँ पर। आज नाश्ते में क्या बनाऊँ? चलो मैं भाभी से पूछ लेती हूँ। अरे रहने देती हूँ, अभी वो सो रही हैं। चलो तब तक झाड़ू मार लेती हूँ मैं। अरे मंजली, तुम सुबह सुबह कहाँ से आ जाती हो और मेरे पौधे खाने लगती हो? हटो हटो हटो। अरे मैंने कितने प्यार से इसे उगाया है, तुम तो सारा खा जाओगी। लगता है तुम्हारी मालकिन तुम्हें कुछ भी नहीं खिलाती है। वैसे तुम बहुत ही प्यारी हो। वैसे गैया तुम बहुत ही प्यारी हो, बहुत ही अच्छी हो। भूख लगी है क्या तुम्हें? अरे हाँ, घर के पीछे बहुत ही अच्छी घास लगी है, मैं अभी लाकर लाकर देती हूँ तुम्हें। मैं अभी जल्दी से लेके आती हूँ, मेरे गमले मत खाना, ठीक है ना? और यहाँ पर पिंकी घास लेकर आ जाती है। अरे गैया तुम तो बहुत ही समझदार हो, तुम तो मेरे गमले नहीं खा रही थी, आराम से खड़ी थी। ये लो खा लो। अरे आराम से <laughs> तुम तो बहुत ही भूखी हो। चलो तब तक तुम घास खाओ, जाके मैं अपना काम कर लेती हूँ, ठीक है ना? चलो मैं जाके पहले झाड़ू मार लेती हूँ। और यहाँ पर पिंकी झाड़ू लगाने लगती है। अरे ये क्या था जो मेरे सर के ऊपर से गया? इतनी बड़ी चील थी क्या? चलो जाके देखती हूँ मैं। और यहाँ पर पिंकी जाने लगती है। अरे अरे पिंकी क्या हुआ तुम्हें? इतनी क्यों जोर से चिल्लाई? क्या हुआ, भाग क्यों रही हो तुम? अरे क्या हुआ मम्मी, क्या हुआ? कौन भाग रहा है, कौन भाग रहा है, बताओ मुझे। अरे स्वीटी, इसमें इतनी चौंकने वाली क्या बात है, पिंकी भाग रही है, मैं वही पूछ रही हूँ उससे। अरे वाह, इतनी बड़ी जहाज! अरे इतनी बड़ी जहाज तो मैंने पहली बार देखी है। क्या है, असली है कि खिलौना है? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अरे भाभी, सिद्धार्थ जी उठिए, देखिए ना कितनी बड़ी जहाज है। अरे भाभी आप जग गई, जल्दी आइए जल्दी आइए, देखिए ना इतनी बड़ी जहाज, बाप रे बाप, दिखाओ तो। अरे अरे हाँ, कितनी बड़ी जहाज है चाची, असली जहाज है क्या? अरे बाप रे बाप, कितनी बड़ी है। चलो मैं नजदीक से देखती हूँ।
अरे स्वीटी रुको रुको, इतनी नजदीक मत जाओ, नहीं तो तुम्हारे ऊपर गिर जाएगा, पेड़ों पे ही तो टंगा है, मत जाओ।
अरे हाँ स्वीटी, वहाँ पर मत जाओ, लेकिन कितना बड़ा ये जहाज है, मैं तो देखती ही रह गई। अरे वाह, लगता है खिलौना है, मुझे असली तो नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने असली जहाज देखा है, ऐसा नहीं होता है। अरे नहीं नहीं भाभी, ये असली जहाज है, पता है ये मेरे सर के ऊपर से उड़ा, मैं तो थोड़ा सा ही बची, नहीं तो मेरे सर से ही टकरा जाता, आज तो मैं जिंदा ही नहीं बचती। क्या तुम सही कह रही हो, तुम्हारे सर के ऊपर से ही गया?
अरे चलो अच्छा हुआ कुछ हुआ नहीं, कुछ ऊंच नीच नहीं हुई। चलो तुम बाल बाल बच गई पिंकी। चलो चलो मैं जाती हूँ, चाचू को जगाती हूँ, वो उतारेंगे जहाज को। चाचू चाचू उठिए, जल्दी उठिए चाचू, देखिए हमारे पेड़ पर क्या आकर गिरा है। अरे भाई क्या हुआ, क्या आकर गिरा है? अरे चाचू आपको पता है हमारे पेड़ पर बहुत ही बड़ा जहाज गिरा है। अरे क्या तुम सही कह रही हो, इतनी सुबह सुबह कहाँ से जहाज आकर गिर गया भाई पेड़ पर?
अरे हाँ आप सब तो सही कह रहे थे, तो बहुत ही बड़ी जहाज है। अरे बाप रे, लेकिन मुझे लगता है खिलौना है, असली नहीं है।
अरे सिद्धार्थ जी कम से कम उतारिए तो सही, तभी तो देखेंगे। मेरा तो बहुत ही मन कर रहा है उसे नजदीक से देखने के लिए, उतारिए ना। और हाँ सिद्धार्थ जी आपको एक बात पता है, मेरे सर के ऊपर से ही ये गया। मैं तो भाई बाल बाल बची, नहीं तो मैं आज जिंदा ही नहीं बचती। <laughs>
अरे हाँ पिंकी, चलो अच्छा हुआ कि आप बच गई, लेकिन मैं इसे कैसे उतारूं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चलो पीछे से ही जाकर देखता हूँ।
अरे पिंकी जी ये तो बहुत ही ऊपर है, एकदम पेड़ के ऊपर है, मैं इसे कैसे उतारूं? मैं तो भाई इतनी ऊपर चढ़कर नहीं उतार पाऊंगा। अरे सिद्धार्थ जी कम से कम कोशिश तो कीजिए, उतार लेंगे।
अरे क्या पिंकी जी, अच्छा ठीक है चढ़ता हूँ मैं। चलो भाई चढ़ना ही पड़ेगा, ये तो बहुत ही भारी दिख रहा है मुझे।
अरे वाह सिद्धार्थ जी उतार लीजिए, उतार लीजिए, आप उतार लेंगे।
अरे हाँ हाँ उतार तो रहा हूँ, कोशिश तो कर रहा हूँ, ये बहुत ही भारी है, बाप रे। आह, अरे बाप रे, संभाल कर उतारना पड़ेगा, नहीं तो गिर जाऊंगा इसी के साथ।
अरे पिंकी जी ये जहाज नहीं हेलीकॉप्टर है, देखिए कितना सुंदर है, लगता है खिलौना है।
और ये किस अमीरजादे का इतना बड़ा खिलौना है, संभाल के भी नहीं रख सकता है, किसी को चोट लग जाए तो।
और यहाँ पर सब लोग आंखें फाड़ फाड़ कर जहाज को देखने लगते हैं।
अरे इस गांव में इतनी बड़ी जहाज किसका हो सकता है? कोई आया भी नहीं लेने के लिए, ना ढूंढने आया, पता नहीं किसका है।
अरे चाचू ये हमारा है, हमारे पेड़ पे आके गिरा है तो ये हमारा हो गया, हम किसी को नहीं देंगे, ठीक है ना? चलो मैं इसके साथ खेलती हूँ, बहुत ही मजा आएगा।
अरे नहीं नहीं स्वीटी बेटा, ऐसा नहीं बोलते हैं, पता नहीं किसका जहाज है इतना महंगा, हम नहीं ले सकते हैं।
लेकिन चाचू ये हमारे घर में आके गिरा है, कम से कम मैं थोड़ा सा खेल तो सकती हूँ ना इसके साथ, मैं खेलूँ क्या? मेरा बहुत ही मन कर रहा है इसको चलाने का। अरे हाँ सिद्धार्थ जी कम से कम बच्चे को खेल तो लेने दीजिए।
मेरे सर के ऊपर से गया, अगर मुझे कुछ हो जाता तो कम से कम इसका तो भरपाई हो जाए।
क्या पिंकी तुम भी अब ये कहानी कितनी बार सुनाओगी, मैं तो सुनते सुनते पक गई। तुम्हारे सर के ऊपर से गया, तुम मरते मरते बची।
अरे भाभी मुझे माफ कर दीजिए, मैं जरा इमोशनल हो गई थी। इतनी बड़ी जहाज मेरे सर के ऊपर से गई, मैं तो घबरा ही गई थी, इसलिए बार बार बोल रही हूँ।
अच्छा ठीक है स्वीटी, चला लो, ठीक है ना, थोड़ी देर के लिए, पर ज्यादा मत चलाना, वो जिसका भी होगा उसे दे देंगे हम, वो आएगा तो।
थैंक यू चाचू। अरे अरे ये तो चलने लगा, अरे वाह ये तो चल रहा है। अरे अरे सिद्धार्थ जी देखिए वो उड़ने लगा। अरे कहीं स्वीटी को चोट ना लग जाए इससे।
अरे नहीं नहीं पिंकी जी, उड़ेगा नहीं, इतनी ऊपर से गिरने से उसका पुर्जा एकदम ढीला हो गया है, कुछ नहीं होगा।
अरे वाह ये मजा आ रहा है, बहुत ही मजा आ रहा है। और फिर तभी यहाँ से चिंकी आ जाती है। अरे ये क्या इतनी बड़ी, अरे ये तो हेलीकॉप्टर है। अरे स्वीटी तुमने इसे कब खरीदा, तुमने तो मुझे बताया ही नहीं इसके बारे में। हम्म, तुम बहुत ही गंदी हो स्वीटी, तुमने बताया नहीं कि तुमने इतना बड़ा खिलौना लिया, अकेले अकेले खेल रही हो तुम। अरे चिंकी तुम क्या ड्रामा कर रही हो, कम से कम सुन तो लो मेरी बात, मेरी नहीं है ये, बस मेरे आंगन में आके गिला था बस, इसीलिए मैं चला रही हूँ। तुम्हें बैठना तो आके बैठ जाओ। बैठना है क्या तुम्हें? अरे स्वीटी ये भी कोई पूछने वाली बात है, मैं जरूर बैठूंगी। अरे वाह कितना बड़ा है, चलो मैं भी बैठती हूँ। <laughs>
अरे चिंकी भी ना कितनी बड़ी ड्रामेबाज है, अभी तो रो रही थी, अचानक से हंसने लगी। भाई ये लड़कियां भी ना।
ये वाह बहुत ही मजा आ रहा है।
अरे क्या टिंगू बेटा, मैंने तुम्हें इतनी महंगी जहाज लाके दी और तुमने घुमा भी दी, तुम तो बहुत ही ज्यादा लापरवाह हो गए हो। अब मैं कहाँ कहाँ ढूंढूं? अरे मम्मी मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई, मुझसे थोड़ा कंट्रोल खो गया और पता नहीं कहाँ उड़ के चला गया, मुझे माफ कर दीजिए। लेकिन मुझे मेरा हेलीकॉप्टर चाहिए मम्मी, चलो ढूंढते हैं। हाँ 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 मुझे चाहिए मेरा हेलीकॉप्टर मम्मी।
अरे तो बताओ मैं तुम्हें कहाँ से ढूंढ के ला के दूँ, मैंने सारा गांव तो छान मारा, पता नहीं तुमने कहाँ उड़ा दिया उसे। चलो बस यही एक घर बचा है, चलो उनके यहाँ भी पूछ लेते हैं।
अरे हाँ हाँ मम्मी चलो चलते हैं, मेरी जहाज मेरी हेलीकॉप्टर मुझे चाहिए।
अरे हाँ हाँ चलो चलो। ये टिंगू भी ना मुझे कितना परेशान करता है।
अरे मम्मी ये तो मेरी ही जहाज है, अरे मिल गई मेरी जहाज। मुआ, मुआ, तुम कहाँ चले गए थे, मैंने तुम्हें कितना ढूंढा। <laughs> ए लड़कियों चलो उतरो जल्दी से, मेरा जहाज है तुम्हारा नहीं है, उतर जाओ जल्दी से।
अरे तुम ऐसे कैसे कह सकते हो कि तुम्हारे जहाज है, ये हमारे आंगन में गिरा, हम तुम्हें ऐसे नहीं देंगे, हमें इसके साथ खेलना है और भी।
अरे मम्मी देखिए लड़की हमारा जहाज नहीं दे रही है, मम्मी मम्मी कुछ कीजिए।
अरे हाँ हाँ भाई साहब हम झूठ नहीं बोल रहे, मेरे बेटे का ही जहाज है, दे दीजिए, कोई मसला मत क्रिएट कीजिए, ठीक है ना।
अरे नहीं नहीं बहन जी, हमें कोई मसला नहीं क्रिएट करना है, ये आप ही का होगा जहाज, हमारी नहीं है, ये तो बस हमारे घर पे आकर गिरा था तो बच्चे थोड़ा सा खेलने लगे, और क्या, ले जाइए आपका जहाज। हम्म, कुछ ज्यादा ही बोल रही हैं तो।
अरे हाँ हाँ भाई साहब शुक्रिया शुक्रिया आपका। चलो चलो टिंगू चलो लेकर चलो जहाज को।
वैसे भाई साहब मैं तो कहती हूँ आप भी ऐसे ही एक जहाज़ ले लीजिए अपने बेटे के लिए, लगता है उसे इससे कुछ ज़्यादा ही लगाव हो गया है। ठीक है ना, ले लीजिए, मैं आपको नंबर दे दूंगी, फिर ऑर्डर कर लेना। <laughs> ये अपने आप को समझती क्या है, कुछ ज़्यादा ही बोल रही हैं। भाभी आप देख रही हैं ना कैसे बोल रही हैं, जैसे बस इन्हीं के पास पैसे हैं और किसी के पास तो पैसे ही नहीं हैं। अरे हाँ पिंकी तुम सही कह रही हो, मैं भी सुन रही हूँ। बहन जी ले जाइए अपना जहाज, ठीक है ना?
हाँ हाँ चलो टिंगू, चलो चलो जहाज जल्दी से उठाओ, और हाँ अगली बार मत घुमाना जहाज को। अरे हाँ मम्मी, अब मैं बहुत ही आराम से चलाऊंगा, मैं कहीं नहीं जाने दूंगा अपने जहाज को।
अरे हाँ ठीक है ठीक है, चलो अब उठा लो इसको।
अरे मम्मी बहुत ही भारी है,
चलो मैं तुम्हारी मदद करती हूँ।
अरे बाप रे, अरे बाप रे, ये तो बहुत ही भारी है।
आराम से टिंगू, आराम से, चलो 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 लेकर चलते हैं, चलो। आह, और यहाँ पर सब लोग हंसने लगते हैं। अरे पिंकी तुम देख रही हो ना कैसे उठा रही है। अरे हाँ हाँ भाभी मैं देख रही हूँ। <laughs>
अरे देखो चिंकी, ये तो जहाज लेकर जा रहा, हम किससे खेलेंगे अब। <laughs> अरे हाँ स्वीटी, ये तो बहुत ही शरारती बच्चा है।
अरे हाँ चलो हम गुड्डा गुड़िया खेलते हैं, ठीक है ना? हम कितने दिन हो गए गुड्डा गुड़िया नहीं खेले हैं, आज हमारा छुट्टी भी है। अरे हाँ तुम तो सही बोल रही हो, चलो खेलते हैं।
हाँ, अरे भाई बच्चे भी ना आराम से सोने भी नहीं दिया।
दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.